हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, लास्ट क्लास में हम लोगों ने REAL NUMBERS के एलसीएम एचसीएफ के टॉपिक को पढ़ा था और साथ ही कुछ कैलकुलेशंस सीखी थी, ठीक है। उम्मीद कर, करता हूं कि आप लोगों ने उसकी प्रैक्टिस कर ली होगी। अच्छा, अब हम लोगों को आज इर्रेशनल नंबर के बारे में कुछ टॉपिक पढ़ना है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसका मान के चलो कि भाई एक क्वेश्चन फिक्स होता है जो पेपर में आता ही आता है, ठीक है। तीन या तीन नंबर में फिक्स होता है कि आना ही आना है ये, ठीक है। किस किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं वो सारे टाइप्स मैं आज ही करा दूंगा, ठीक है। इसके बाद आपको किसी भी तरह के कोई परेशानी इससे, इससे मतलब किससे, ये आपका इर्रेशनल नंबर से, अपरिमेय संख्या से कोई डाउट नहीं रहेगा, ठीक है, क्योंकि हर तरह के क्वेश्चन मैं आज ही कवर करा के चला जाऊंगा, ठीक है। तब आपका रियल नंबर फिर खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बच्चों इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है, ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक जो आता है इसके बाद वो आता है टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग, शांत और अशांत। वो आपके COURSE में से हट गया है इस साल के लिए, लेकिन नेक्स्ट ईयर से आएगा वो, जब भाई नेक्स्ट ईयर वाले बच्चे आएंगे, ठीक है। अच्छा, और क्या प्लस पॉइंट है, और क्या बताना चाह रहा हूँ, लेकिन मैंने जैसा कि आपको बताया कि मैं सिखाता हुआ चलूंगा, साथ ही साथ छुड़वाऊंगा कुछ नहीं, ठीक है। तो नेक्स्ट ईयर के लिए भी काम आएगा और इस ईयर के लिए भी काम आएगा, और इन फ्यूचर आपके लिए अगर कोई क्वेश्चन इससे बनता है तो वो भी काम आएगा, ठीक है। चलो, लेकिन बच्चों अभी इर्रेशनल नंबर से पहले मैं एक बात बताना चाहूंगा, टेस्ट लेने वाला हूं मैं साइंस का, ठीक है। साइंस का टेस्ट होने वाला बच्चों फर्स्ट चैप्टर का, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर का टेस्ट होने वाला है chemical reaction and equation, chemical reaction and equation, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण, इसका टेस्ट होगा। रिवाइज कर लो, टेस्ट किस दिन होगा? थर्सडे। थर्सडे कितने बजे होगा वो टाइम आपको ग्रुप में सेंड किया जाएगा कि हाँ जी थर्सडे को मैं टेस्ट कितने बजे लूंगा। दो घंटे पहले आपको MESSAGE आ जाएगा टेस्ट से, दो घंटे या डेढ़ घंटे पहले, और उस टाइम तक आपको रेडी हो जाना है हर हाल में, ठीक है। और उसी टाइम पे क्वेश्चन पेपर भेजा जाएगा, जैसे पहले टेस्ट हुआ था सेम वही टेस्ट अब होगा, ठीक है। चलो, तो अब बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग शुरू करते हैं क्या भाई, अपना इर्रेशनल नंबर का टॉपिक, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जैसा आपको पता है, ठीक। हम्म तो बच्चों हम लोग शुरू करते हैं इर्रेशनल नंबर। अच्छा बच्चों, अब मुझे सिर्फ सिंपल सी एक बात बताइए, इर्रेशनल नंबर होते क्या है, ठीक है। इर्रेशनल नंबर होते क्या है भाई? इर्रेशनल नंबर दो तरीके के होते हैं। इर्रेशनल नंबर दो तरीके के होते हैं। क्या? एक जो भाई हमारा क्या हो, कंकरेंट हो। कंकरेंट मतलब कैसे? जैसे क्या भाई अपना चले जा रहे हैं चले जा रहे हैं, कंकरेंट है, मतलब एक पॉइंट लगने के बाद वो लगातार कंटिन्यू खींचे जा रहे हैं। और एक जो होते हैं नॉन कंकरेंट। नॉन कंकरेंट का मतलब क्या, जिनकी वैल्यू आपस में कभी रिपीट नहीं होती, कभी कोई वैल्यू, कभी कोई वैल्यू, कभी कोई वैल्यू, कभी कोई वैल्यू, इस तरीके से आ रही है। जैसे रूट टू, ठीक है, इसकी वैल्यू अगर ओपन करोगे तो 1.41 फिर कुछ कुछ, फिर रूट थ्री को खोलोगे तो 1.732 फिर समथिंग समथिंग, इस तरीके से। तो मतलब क्या है, हर किसी की अपनी अपनी वैल्यू क्या हो रही है, अलग अलग लेवल पे बदलती जा रही है। तो ये हमारे अपरिमेय संख्या है, ठीक है, और इररेशनल नंबर है। आपके आसान शब्दों में अगर मैं बात कहूं तो इररेशनल नंबर आप किसे कहते हैं, जो नंबर रूट्स में होते हैं। जो नंबर किसमें होते हैं, रूट्स में होते हैं, आप उसे क्या बोल देते हैं, इररेशनल नंबर बोल देते हैं। लेकिन यहाँ पे आपसे ऐसा कुछ नहीं पूछा गया है कि इररेशनल नंबर होते क्या है, आप ये बताओ, ऐसा कुछ नहीं पूछा गया है। आपसे पूछा गया है कि इररेशनल नंबर प्रूफ करो कि हाँ यही है, ठीक है। जैसे भाई हमें पता है कि रूट टू एक इररेशनल नंबर है, ये बात हमें पता है, हमें ये बात पता है कि इररेशनल नंबर क्या है, जो ये रूट टू जो है वो एक इररेशनल नंबर है, रूट टू जो है वो एक अपरिमेय संख्या है। लेकिन हमें प्रूफ करके दिखाना है कि भाई रूट टू एक इररेशनल नंबर है, ये प्रूफ करके दिखाना है, ठीक है। चलो उससे पहले मैं कुछ आपको बात बताना चाहूंगा, उससे पहले आपको मैं कुछ बात बताना चाहूंगा। हाँ जी, आप लोगों ने बच्चों अभाज्य संख्या सुनी होगी, प्राइम नंबर के बारे में आपने बात की होगी। कौन होते हैं प्राइम नंबर? लास्ट क्लास में पढ़ा चुका हूं कि जो अपने आप से और एक से डिवाइड हो, या दूसरे शब्दों में जिनका एचसीएफ वन हो, यही सीखा था। अब इसी के साथ साथ बच्चों एक ना नई चीज आती है, सह अभाज्य संख्या, को प्राइम नंबर। ये एक नया टॉपिक आता है आपके सामने। कौन सा टॉपिक आता है? को प्राइम नंबर, ठीक है। को प्राइम, भाई जहां पे भी को लग जाए ना, समझ लेना वहां दो लोगों की बात हो रही है। जहां जिसके आगे भी क्या लग जाए को, बस समझ लेना वहां दो लोगों की बात हो रही है। जैसे हम कहते हैं कोएड स्कूल, कोएड स्कूल मतलब क्या, दो अलग अलग लोगों में, मतलब लड़के लड़कियां दोनों पढ़ते हैं, ठीक है। हम कहते हैं अजय कह देते हैं को एजुकेशन, को एजुकेशन मतलब क्या, वही जहां पे लड़के लड़कियां दोनों पढ़ जाते हैं। इसी तरीके से को प्राइम नंबर, को प्राइम नंबर क्या, जहां पे दो प्राइम नंबर एक साथ लिए जाते हैं, जहां पे दो प्राइम नंबर एक साथ लिए जाते हैं, ठीक है। और अगर प्राइम नंबर नहीं भी ले रहे हो तो उनको as a prime number treat करना है, उनको क्या करना है, as a prime number treat करना है, ठीक है। जैसे मान लो मैंने ले लिया थ्री और फोर, अब भाई मुझे पता है ये ये प्राइम नंबर है लेकिन ये प्राइम नंबर नहीं है, लेकिन को प्राइम ये है आपस में। क्यों है को प्राइम नंबर, कि क्या है को प्राइम नंबर ये भी समझो। तो प्यारे बच्चों को प्राइम नंबर वो है जब मैं दो नंबरों को आपस में एक साथ लूं और मैं ये देखूं कि क्या भाई ये आपस में एक दूसरे को फैक्टर कर सकते हैं। फैक्टर मतलब क्या, गुणनखंड कर सकते हैं, मतलब क्या कि भाई क्या थ्री फोर को डिवाइड कर सकता है? नहीं। क्या फोर थ्री को डिवाइड कर सकता है? नहीं। मतलब दोनों एक दूसरे को किसी प्रकार से डिवाइड नहीं कर सकते, इनको बस एक ही नंबर डिवाइड कर सकता है, कौन? वन। वन एक ऐसा नंबर है जो इसको भी डिवाइड कर सकता है और इसको भी डिवाइड कर सकता है। तो को प्राइम नंबर का मतलब ये जरूरी नहीं है कि आप दोनों के दोनों नंबर प्राइम नंबर ही लो, आप दो ऐसे नंबर भी ले सकते हो जो आपस में डिवाइड ना हो रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर वही मैं लेता फोर और सिक्स। अब बताओ क्या ये को प्राइम नंबर है? तो भाई ये को प्राइम नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये भी टू से डिवाइड हो रहा है और ये भी टू से डिवाइड हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये को प्राइम नंबर नहीं है। अच्छा, अगर मैं ले लूं जैसे क्या भाई थ्री और सेवन, अब बताओ ये को प्राइम नंबर है? डेफिनेटली है। क्यों? क्योंकि थ्री वाला टेबल इसको नहीं कर सकता, सेवन वाला टेबल इसको नहीं कर सकता, लेकिन वन इसको भी कर सकता है और इसको भी कर सकता है। मतलब कहने का मतलब यह है कि को प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जब कभी दो नंबर अगर ले लिए जाएं तो पहले वाले का कोई भी मल्टीपल दूसरे वाले को डिवाइड ना कर पाए और दूसरे वाले का कोई भी मल्टीपल पहले वाले को डिवाइड ना कर पाए, उसे कहा जाता है को प्राइम नंबर। उसी को क्या कहा जाता है? को प्राइम नंबर। ठीक है, यानी ऐसे दो नंबर जिनको सिर्फ और सिर्फ कौन डिवाइड कर पाए, वन, वही आपस में क्या होते हैं, को प्राइम नंबर होते हैं। लेकिन अगर कोई भी दो नंबर में से इसका मल्टीपल इसको डिवाइड कर सके या इसका मल्टीपल इसको डिवाइड कर सके तो समझ जाना कि वो को प्राइम नंबर नहीं है। यहां तक बात समझ में आ गई? को प्राइम नंबर क्या होते हैं, बात सभी को पल्ले पड़ गई। चलो अब जब सबको समझ में आ गया है तो आज हम अपना तीन नंबर का एक टॉपिक खत्म करते हैं, और वो टॉपिक क्या है जरा गौर से देखिए। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन है prove that, prove that root two is an irrational number, irrational number. ये बच्चों क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि, सिद्ध कीजिए कि रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। अब देख लो बच्चों, यह आपके पास क्वेश्चन दिया हुआ है। असल बात तो यह है कि आपको पहले से ही पता है कि रूट टू एक इरेशनल नंबर है, रूट टू एक अपरिमेय संख्या, यह हमें पहले से पता है। लेकिन वहां पे इसने आपसे अता पता नहीं पूछा कि हाँ भाई आपको पता है कि नहीं पता, अगर पता तो हाँ लिखो, नहीं पता तो ना लिखो, ऐसा कुछ नहीं पूछा है। ठीक है, उन्होंने कहा बाकायदा सिद्ध करके दिखाइए, आप प्रूफ करके दिखाइए। तो हमने कहा ठीक है जी, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो करेंगे कैसे, करेंगे कैसे बच्चों? सिद्ध क्या करना है? इरेशनल नंबर, अपरिमेय संख्या। आप इसका उल्टा मान के चलो, तो अपरिमेय का उल्टा क्या होता है? परिमेय। इरेशनल का उल्टा क्या होता है? रैशनल। तो आप मान के चलो let root two is a rational number, rational number माना रूट दो एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है।
तो इसका मतलब क्या हुआ, रूट दो बराबर पी अपॉन में क्यू ले लो या ए अपॉन में बी ले लो, कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। अच्छा, ए अपॉन में बी क्यों लिया? क्योंकि हमें पता है रैशनल नंबर जो होता है वो या तो पी अपॉन में क्यू के फॉर्म में होता है या ए अपॉन में बी के या एक्स अपॉन में वाई, जो मन करे वो ले लो, ठीक है। तो मैंने क्या किया भाई, मैंने रूट टू को माना क्या है, रूट टू को मैंने रैशनल नंबर माना है, परिमेय संख्या माना है, इसलिए मैंने रूट टू को कैसे लिख लिया, ए अपॉन में बी के बराबर। मैंने रूट टू को कैसे लिख लिया, ए अपॉन में बी के बराबर, ठीक है। अब हम लोगों की एक कमजोरी है, क्या, रूट। रूट देखते ही हम लोग भाई खुंदका खा जाते हैं, बिल्कुल खिंच जाते हैं कि हाँ भाई रूट कैसे दिख गया, रूट से मुझे नफरत है। हर बच्चे की, हर बच्चे की प्रॉब्लम है रूट। रूट दिखते ही वो क्या हो जाता है भाई, डंडा निकालने पे तैयार हो जाता है कि ले भाई आज तो रूट को जान से मार दूंगा। तो बस ठीक है जी, रूट को जान से मार देते हैं। कैसे मार सकते हैं, squaring both side, squaring both sides, ठीक है, दोनों तरफ वर्ग करने पर। चलिए दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं। अब देखो रूट मर जाएगा ना, रूट खत्म। चलो मुसीबत से तो बचे, मुसीबत से तो बचे। अब बी स्क्वायर यहां पे क्या कर रहा है, डिवाइड, वहां जाके क्या करेगा, to b square a square. ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ये क्या बन गई आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब जब ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन चुकी है तो पता है आपको क्या बोलना है, आपको बोलना है, अब एक बार बताओ, जब बी स्क्वायर टू का मल्टीपल है, ठीक है, बी स्क्वायर, क्योंकि देखो ना बी स्क्वायर को जब यहां पे लेकर आए आप तो आपने क्या चेक किया, आपने ये चेक किया कि जो ये टू है और ये बी स्क्वायर है आपस में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और ये है किसके बराबर, ए स्क्वायर के। तो इसका मतलब क्या है बच्चों, अगर मैं लिखता हूं टू इंटू थ्री बराबर सिक्स, टू इंटू थ्री बराबर सिक्स, क्या मैं कहीं पे भी गलत हूं? नहीं। अच्छा, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना बच्चों, ये थ्री ना आप बी स्क्वायर मान के चलो और ये सिक्स आप ए स्क्वायर मान के चलो। तो देखो आपने क्या देखा, आपने ये देखा कि ये जो थ्री था बी, ये भी टू का मल्टीपल बन रहा है, और ये तो ऑटोमेटिक क्या है भाई, टू का मल्टीपल बनेगा ही बनेगा। क्यों? क्योंकि आपस में दोनों क्या है, बराबर। तो बच्चों याद रखना, जब कोई भी दो कंटेंट आपस में बराबर हो, जब कोई भी दो कंटेंट आपस में बराबर हो तो याद रखना वो दोनों के दोनों कंटेंट सेम चीजों के मल्टीपल होते हैं, ठीक है। अगर आगे टू लगा हुआ है तो टू का मल्टीपल है, आगे थ्री लगा हुआ है तो थ्री का मल्टीपल है, फोर लगा है फोर का मल्टीपल है, पचास लगा है पचास का मल्टीपल है। तो हमें अभी आगे क्या दिखाई दे रहा है, टू। तो भाई देखो ये भी टू का मल्टीपल है, अगर मैं छह को तोड़ूं तो ये भी टू का मल्टीपल है। इसका मतलब हमने क्या देखा कि अगर टू बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर है, सो मैं कह सकता हूं two is the factor of, factor of, factor of a square. हाँ कि ना, बोल सकता हूं कि नहीं? क्योंकि भाई अगर टू बी स्क्वायर का मल्टीपल है तो टू यहां पे मल्टीप्लाई कर रहा है, वहां जाके क्या करेगा, डिवाइड। तो इसका मतलब ए स्क्वायर को डिवाइड कर सकता है कि नहीं कर सकता है, डेफिनेटली। तो हम यहां पे लिखेंगे इस प्रकार इस प्रकार दो ए स्क्वायर का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है। अब सीधी सिंपल सी बात है, मुझे इतना पता है कि जब टू ए स्क्वायर का एक फैक्टर है तो two is also the factor of the factor of A. अगर टू ए स्क्वायर का एक फैक्टर है तो टू किसका, ए का भी फैक्टर होगा। ये हमारे, ये हमें याद करने की जरूरत नहीं है, ये अंडरस्टूड है कि भाई सीधी सी बात है, जब कोई मल्टीपल मान लो छह है, या एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, मान लो मैंने ले लिया सोलह, मुझे दिख रहा है भाई सोलह किसका स्क्वायर है, फोर का स्क्वायर है, तो भाई अगर मैं इसको टू से डिवाइड करूं तब भी कटेगा, और सोलह है किसका स्क्वायर, चार का स्क्वायर, और मैं अंदर के चार को डिवाइड करूं, मतलब ये आपको भाई ए स्क्वायर, ए स्क्वायर जैसा लग रहा है, ठीक है, और ये अंदर वाला कैसा लग रहा है आपको, ए जैसा, तो यानी हमने ए स्क्वायर को डिवाइड किया तब भी हो गया, और ए को डिवाइड किया तब भी हो गया। तो इससे हम यही सीख रहे हैं बच्चों कि two is the factor of A square, अगर दो ए स्क्वायर का एक फैक्टर है तो दो ए का भी फैक्टर होगा, ठीक है। दो ए स्क्वायर का अगर एक गुणनखंड है तो भाई दो ए का भी गुणनखंड होगा। तो यहां पे लिखेंगे टू ए का भी, ए का भी एक गुणनखंड है, गुणनखंड है। कोई दिक्कत किसी बच्चे को, कोई भी समस्या? देखो एक एक बात क्लियर करते हुए चल रहा हूं मैं, इसीलिए नहीं समझ में आया बार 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 वीडियो को देखो, लेकिन ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो फिक्स है, किसी भी हाल में चेंज नहीं होगा, ठीक है। पचास बार कर लो, ऐसे ही करना है बार बार, ठीक है। तो हमने क्या देखा भाई, स्क्वायर किया, बी स्क्वायर को उठा के वहां ले गए, हमने देखा कि बी स्क्वायर का जब ये मल्टीपल है तो इसका फैक्टर होगा, तो बस two is the factor of A square, अगर टू ए स्क्वायर का फैक्टर है तो टू ए का भी फैक्टर होगा, ठीक है। नाउ नाउ अब यहां पे एक छोटा सा काम और करना है, अब आपको यहाँ पे एक छोटा सा काम और भी करना है। क्या काम करना है? काम ये करना है, लेट करना है, लेट ए बराबर टू सी। क्या लेट करना है? ए बराबर टू सी, ठीक है। क्या लेट करना है? ए बराबर टू सी, माना ए बराबर टू सी। नाउ अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना बच्चों, मुझे एक सिंपल सी बात बताना। Now squaring both side, squaring both side, ठीक है, बोथ साइड्स, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, चलो करना बच्चों जरा वर्ग, ए स्क्वायर और टू सी का स्क्वायर, यही करेंगे ना, दोनों तरफ वर्ग करने का मतलब क्या हुआ, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो। ए स्क्वायर क्या होगा, ए स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार और सी का स्क्वायर सी स्क्वायर, सही बात है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ए स्क्वायर किसके बराबर है?
ए स्क्वायर किसके बराबर है? टू बी स्क्वायर के बराबर। तो मैं ए स्क्वायर की जगह पे टू बी स्क्वायर रख सकता हूं कि नहीं रख सकता हूं, जल्दी बता दो भाई। ए स्क्वायर किसके बराबर है? टू बी स्क्वायर के। तो मैं ए स्क्वायर की जगह पे टू बी स्क्वायर रख सकता हूं। टू से ये फोर कटेगा, कितना आएगा? टू। तो देखो बी स्क्वायर बराबर टू सी स्क्वायर आ गया, हाँ कि ना, जल्दी बताओ। अब देखो ये बी स्क्वायर किसका मल्टीपल था? टू का। बी स्क्वायर किसका मल्टीपल था? टू का। और यहां पे बी स्क्वायर किसका मल्टीपल आ रहा है? अब देखो सी स्क्वायर किसका मल्टीपल आ रहा है? टू का। तो हमने क्या देखा, जब बी स्क्वायर टू का मल्टीपल था तो वो ए को फैक्टर कर रहा था, और अब टू किसका मल्टीपल है? सी स्क्वायर का, तो वो किसको फैक्टर करेगा? वो बी को करेगा। तो क्या मैं यहां पे इस केस को इसकी नजर से देख सकता हूं? तो ये क्या बन गया हमारा पार्ट टू। और अब मैं यहां पे क्या लिखूंगा, जब two B square A square के बराबर था तो मैंने क्या लिखा, two is the factor of A square. और अब two C square B square के बराबर है तो मैं क्या लिखूंगा, सो हाँ जी two, two is the factor of, is the factor of, factor of B square. सही बात है कि नहीं? दो बी स्क्वायर का, का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है। अब मुझे एक सिंपल सी बात अभी अभी मैंने बताई कि भाई जब टू ए स्क्वायर का एक गुणनखंड है और टू बी स्क्वायर का भी एक गुणनखंड है तो मैं क्या लिखूंगा, two is also the factor of, factor of B का भी होगा। ठीक है, तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं दो बी का भी एक गुणनखंड है, गुणनखंड है। अब समझने वाली बात, अब समझने वाली बात, क्या समझने वाली बात, यहां पे एक लाइन लिखनी थी जो मैंने आपको जानबूझ के नहीं लिखवाई। यहां पे एक लाइन लिखनी थी, क्या आपने रूट टू को किसके बराबर माना है, ए अपॉन में बी के बराबर। तो यहां पे आपको एक लाइन लिखनी है, क्या, where, where A and B are co prime number, are co prime number. ठीक है, हिंदी वाले क्या लिखेंगे, हिंदी वाले लिखेंगे जहां, जहां ए और बी सह अभाज्य संख्या है, सह अभाज्य संख्या है। कोई दिक्कत? अच्छा, अब सह अभाज्य का मतलब क्या समझाया था मैंने कि सिर्फ सह अभाज्य संख्या वो संख्या होती है, यानी दो ऐसे नंबर जिन्हें सिर्फ एक डिवाइड कर पाए और कोई डिवाइड ना कर पाए। मैंने क्या सिखाया था कि ऐसे दो नंबर जिन्हें सिर्फ कौन डिवाइड कर पाए, वन, जैसे तीन चार, इन बत, बताओ इनको कोई और डिवाइड कर सकता है? नहीं, इन दोनों को सिर्फ एक ही डिवाइड कर सकता है। या छह सात, इन दोनों को और कोई डिवाइड कर सकता है? नहीं कर सकता। ठीक है, छह और बारह, नहीं भाई। अब ये, अब इसको डिवाइड कर सकता है, इसको दो भी डिवाइड कर सकता है, तीन भी डिवाइड कर सकता है, एक भी। तो इसका मतलब ये को प्राइम नंबर नहीं है। तो याद रखना को प्राइम नंबर कौन होते हैं, वही होते हैं जिनको सिर्फ वन डिवाइड कर पाए। लेकिन अब रिलेशन देखो, लेकिन अब रिलेशन देखो, अब मैं क्या सिखाना चाह रहा था भाई, रूट टू कौन था असल में? रूट टू कौन है? एक इरेशनल नंबर। मैंने उसे जबरदस्ती क्या लेट किया हुआ है? रैशनल नंबर। मैंने उसे जबरदस्ती क्या लेट किया हुआ है? रैशनल नंबर, परिमेय संख्या। तो बच्चों परिमेय संख्या तो किसी से भी डिवाइड हो सकती है, परिमेय संख्या तो किसी से भी डिवाइड हो सकती है, लेकिन क्या को प्राइम नंबर किसी से डिवाइड हो सकते हैं? नहीं। को प्राइम नंबर सिर्फ और सिर्फ किससे डिवाइड होने चाहिए? वन से। और मैंने ए को और बी को क्या माना है? को प्राइम नंबर। अब जरा ध्यान से देखो, ए और बी को जब मैंने को प्राइम नंबर माना है तो ए और बी को सिर्फ कौन डिवाइड करना चाहिए? वन। सिर्फ कौन डिवाइड करना चाहिए? वन। लेकिन ए को टू भी डिवाइड कर रहा है और बी को टू भी डिवाइड कर रहा है, तो इसका मतलब हमारी कल्पना क्या रही? गलत। हमारा जो यानी अजम्पशन थी वो क्या रही? गलत रही। तो हम यहां पर बस अब एक लाइन लिखने वाले हैं। हम यहां पर अब क्या लिखने वाले हैं? एक लाइन लिखने वाले हैं। क्या लिखने वाले हैं? लाइन, लाइन बताता हूं आपको। लिखेंगे, लिखेंगे यहां पे से from equations first and second, from equations first and second we obtained that, we obtain that, that, that 2 is the common factor of, 2 is the common factor of, common factor of A and B, A and B, ठीक है। उसके बाद यहां लिख रहा हूं, ठीक है, 2 is the common factor of A and B, जबकि A और B क्या है? वेयर, है ना, आ, हम क्या लिखेंगे आगे, but this contradict, but, but this contradict, but this contradicts, but this contradicts the fact that, the fact that A and B have, A and B have no common factor, no common factor other than, other than one. सही बात है भाई, क्यों? क्योंकि A और B क्या है? कॉमन, को प्राइम नंबर, और मैंने क्या बताया था, को प्राइम नंबर का कभी भी कॉमन वन के सिवा कुछ नहीं आ सकता, लेकिन यहां तो वन के अलावा क्या आ गया? टू आ गया। तो इसलिए क्या हुआ कि जो हमारी कल्पना थी from equation first and second, हमने ये पाया कि two is the common factor of A and B. जो टू है वो ए और बी का क्या है? कॉमन फैक्टर है।
But this contradict the fact, लेकिन ये हमारी बातों को गलत साबित करता है क्योंकि ए और बी का वन के सिवा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। ए और बी का वन के सिवा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। इस वजह से हमारी बात को ये क्या करता है, गलत साबित करता है, ठीक है। इसका मतलब हम लिखेंगे our therefore, therefore our assumptions, assumptions, our assumption is wrong, is wrong. So, so root two is an irrational, irrational number, ठीक है जी। और यहां पे लिखेंगे हैंस प्रूव्ड। अब हिंदी वाले बोलेंगे हमें तो लिखवाया नहीं, तो जल्दी से इसको नोट करो, फिर हिंदी वालों के लिए भी लिख देता हूं मैं, या हिंदी वालों के लिए चलो मैं बोल दूंगा, ठीक है ना, फटाफट लिख लो, फिर हिंदी वालों के लिए बोल देता हूं। इसे नोट कर लो बच्चों, नोट कर लो इसे, वीडियो पॉज करके नोट करो। बाकी सब तो मैंने हिंदी में लिखवाया है, बस ये रह गया हिंदी में लिखना, ठीक है। तो ये मैं अभी लिखवाता हूँ, लिखो, हिंदी वाले लिखेंगे। जब, जब ये नोट कर लोगे आप लोग, जब ये पूरा नोट कर लोगे, ठीक है, वीडियो पॉज करके पहले नोट कर लो। नोट कर लिया? अब नोट करने के बाद यहां लिखो, समीकरण एक व दो से हमने पाया, समीकरण एक व दो से हमने पाया, समीकरण एक व दो से हमने पाया कि दो, दो ए और बी का उभयनिष्ठ गुणनखंड है, दो ए और बी का उभयनिष्ठ गुणनखंड है, दो ए और बी का उभयनिष्ठ गुण, उभयनिष्ठ गुणनखंड है, जहां, जहां ए और बी सह अभाज्य संख्या है, जहां ए और बी सह अभाज्य संख्या है, जहां ए और बी सह अभाज्य संख्या है। इसलिए, इसलिए, इसलिए हमारी अवधारणा गलत साबित होती है, हमारी अवधारणा गलत साबित होती है। कौन सी अवधारणा? परिमेय संख्या वाली, ठीक है ना। हमारी अवधारणा गलत साबित होती है। इस प्रकार रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। नीचे लिख करके लिख लेंगे एक लाइन, रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, प्रूफ हो गया, ठीक है। चलो नोट कर लो इसको तसल्ली से सभी, और लिख भी लेंगे। हाँ जी बच्चों, चलो अब देखो, अब जैसे ये क्वेश्चन कर लिया ना हमने, अब मान लो आपके पास रूट थ्री का आ गया, रूट थ्री, तो कुछ नहीं करना, जहां तुम्हें टू दिख रहा है ना, बस वहां थ्री कर दो, जहां जहां तुम्हें टू दिख रहा है बस वहां थ्री दिख कर दो। सेम केस है ये, सारा का सारा, सारा का सारा सेम। जहां भी तुम्हें टू दिख रहा है बस थ्री कर दो बस। हाँ, यहां फोर की जगह थ्री मत कर देना, थ्री का स्क्वायर हुआ है तो नाइन आएगा, यहां पे क्या आएगा नाइन, और ये थ्री, अब थ्री से नाइन कटेगा तो थ्री आएगा, ऑब्वियस सी बात है, अपने आप यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री, ठीक है। फिर ऐसे ही यहाँ पे हर जगह थ्री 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 थ्री, ठीक है। फिर ये सारा यहाँ पे टू की जगह थ्री, ठीक, और कुछ रह गया बस, बाकी यहाँ रूट टू की जगह रूट थ्री, खत्म कहानी, हो गया। सिंपल था, ये करना है बस, ठीक है। इसी तरह रूट फाइव आ जाएगा तो बस five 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 five, बस यहाँ पे नाइन की जगह फाइव का स्क्वायर क्या होता है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव, ठीक है। इस तरीके से फिर कट करके यहाँ फाइव कर देना, फिर इस तरीके से। अब ये मत बोलना अगर फोर आ जाए तो बेवकूफ हो, रूट फोर टू होता है, ठीक है, तो वो तो पहले ही रैशनल नंबर है, ठीक है, तो उसका नहीं होगा कुछ, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। तो इसके, इससे रिलेटेड कोई सा भी क्वेश्चन आएगा कर दोगे, root two, root three, root five, root seven, root seven भी आ जाए तब भी ऐसे ही करना है, ठीक है। Seven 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 seven, बस स्क्वायर होगा तो फोर्टी नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो रूट सेवन तक का मैंने आप लोगों को सिखा दिया। अब आप अपने घर से root three, root five, root seven ये सब क्या कर लेंगे, नोट कर लेंगे, ठीक है। चलो अब एक नए टाइप का क्वेश्चन करवाता हूं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो रूट फाइव भी कर लेना घर से, ठीक है, और रूट सेवन भी कर लेना घर से, ठीक है। चलो ये सब मिटा दूं, ये सब मिटा दूं ना, हाँ। अब देखो, अब यहां पे देखना, अब मैं आपको ऐसे क्वेश्चन करवा रहा हूं जो आप बोलोगे कि सर यही आ जाए ना तो ज्यादा अच्छा रहेगा। मैं ये कहूंगा कि इस टॉपिक में ये सबसे टफ क्वेश्चन थे जो मैंने आपको अभी करा दिया, और अब जो क्वेश्चन करवाऊंगा ना वो इजी होंगे इसके मुकाबले। दिखने में बड़े होते हैं लेकिन करने में क्या होते हैं, बहुत ही छोटे। करने में क्या होते हैं, बहुत ही छोटे। बस बात खत्म। हाँ जी, यहां तक तो सेम रहेगा। क्वेश्चन क्या है, two root three is an irrational number. Two root three एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है, ये प्रूफ करना है हमें। टू रूट थ्री, पहले तो क्या था सिर्फ रूट थ्री, अब क्या है टू रूट थ्री। अच्छा, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना आप लोग, two root three, two root three में कौन रैशनल जैसा दिख रहा है और कौन इररेशनल जैसा? तो आप तुरंत बोलोगे कि सर टू रैशनल जैसा दिख रहा है और रूट थ्री इररेशनल जैसा, टू परिमेय संख्या और रूट थ्री अपरिमेय संख्या जैसी दिख रही है। तो बस बात खत्म, बस बात खत्म। तो यहां पे लिखो Two root three is a rational number, माना दो रूट तीन एक अपरिमेय संख्या, एक परिमेय संख्या, तो दो रूट तीन बराबर क्या लिख लोगे, क्या लिख लोगे, ए बटा बी, ए बटा बी, और बाकी सेम यही सारी चीजें, ठीक है। अब दो यहां पे क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई, यहां पर आके क्या करेगा, डिवाइड, यहां पर आके क्या करेगा, डिवाइड। अब मुझे एक बात बताओ, आपने ए बटा बी को क्या मान रखा है, परिमेय संख्या, और ये किसके बराबर आ गया, रूट थ्री, जबकि हम जानते हैं कि रूट थ्री एक इरेशनल नंबर है और ए बटा बी कौन है, एक, एक रैशनल नंबर है। अभी अभी लेट किया ना हमने बच्चों, हमने अभी अभी क्या लेट किया कि ए बटा बी एक रैशनल नंबर है और रूट थ्री हम पहले से ही जानते हैं क्या कि ये एक इरेशनल नंबर है। कहां प्रूफ किया था, अभी थोड़ी देर पहले, कि root two, root three, root five, root seven ये सब कौन है, इरेशनल नंबर है। और जब हम ये बात प्रूफ कर चुके हैं तो सीधी सी बात है, क्या कभी कोई रैशनल नंबर कभी इरेशनल नंबर के बराबर हो सकता है? नहीं हो सकता। तो बस आपको पता है यहां पे क्या लिखना है, now, now we know that, we know that root three is an irrational number, irrational number, so, so, so our assumption is wrong, our assumption is wrong, therefore, therefore two root three is an irrational number. बस इतना सा करना है आपको, इरेशनल नंबर इतना सा करना है बच्चों आपको। मतलब क्या, हमने बच्चों रूट टू रूट थ्री को जबरदस्ती क्या मान लिया, रैशनल। जब टू यहां मल्टीपल कर रहा था तो यहां आके क्या किया, डिवाइड। तो हमने क्या देखा कि ये तो रैशनल है, सही बात, लेकिन क्या ये रैशनल है? नहीं। तो क्या कभी कोई रैशनल नंबर कभी किसी इरेशनल नंबर के बराबर हो सकता है? क्या कभी कोई परिमेय संख्या कभी किसी अपरिमेय संख्या के बराबर हो सकती है? नहीं। तो जब नहीं है तो बस इसका मतलब क्या है कि ये एक इरेशनल नंबर है। तो हमें यही तो साबित करना है कि ये गलत है, जो हम लेट कर रहे हैं हमें यही साबित करना है गलत। तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा, उतार देना। हिंदी वाले क्या लिखेंगे, हम जानते हैं कि रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। क्या लिखेंगे यहां पे, हम जानते हैं कि रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, संख्या है, ठीक है, अपरिमेय संख्या है। इस, इस प्रकार, इस प्रकार हमारी अवधारणा, अवधारणा गलत है, गलत है, इसलिए इसलिए दो रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, दो रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। बस इतना सा काम करना, फ्री का नंबर, इतने से काम, मतलब इसमें आपको कोई स्क्वायरिंग बोथ साइड वगैरह ये सब करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो है सिंपल ये वाला, तीन नंबर में देखो फ्री का नंबर, ठीक है। एक क्वेश्चन और कराता हूं, एक क्वेश्चन और कराता हूं, नोट करो इसे जल्दी से, एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, जल्दी नोट करो। इसके बाद ये आपका आज ये इररेशनल नंबर रैशनल नंबर का टॉपिक खत्म। फिर मैं सीधा आपको क्या शुरू करवा दूंगा, फिर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में शुरू करवाऊंगा। हाँ मतलब वही एक तो टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग तो कराऊंगा ही, साथ में वर्ड प्रॉब्लम भी करवा दूंगा, कुछ वर्ड प्रॉब्लम करवा देता हूँ पाँच छः, ठीक है ना। हाँ क्योंकि वर्ड प्रॉब्लम कभी कभी एग्जाम में आ जाते हैं। और इस साल मुझे पूरी उम्मीद है कि इररेशनल नंबर के ये सॉरी एलसीएम एचसीएफ से रिलेटेड आपके वर्ड प्रॉब्लम पक्का आएंगे। क्यों? क्योंकि टॉपिक इन्होंने लेस किए हैं, तो जब लेस करेंगे तो उधर तो ऐड करेंगे ही करेंगे, इसलिए मैं कम से कम चार पांच क्वेश्चन आप लोगों को वर्ड प्रॉब्लम के तगड़े तगड़े करा दूंगा, ठीक है। चलो ये नोट हो गया, नोट हो गया। अब देखो अब क्या करना है, अब क्वेश्चन थोड़ा सा बदल रहा हूं। क्वेश्चन क्या हो गया, क्वेश्चन हो गया five minus root three. Question में क्या चेंज आया, फाइव माइनस रूट थ्री ये लिखा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, five minus root three. Question क्या लिखा हुआ है, फाइव माइनस रूट थ्री। तो बस आपको बोला गया है prove that five minus root three is an irrational number. सिद्ध कीजिए कि पांच माइनस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, ये आपको प्रूफ करना है, ठीक है जी। तो आपको एक मैंने बता दिया है, ये इसके अंदर एक रटा रटा है ज्ञान बताना है क्या कि भाई अगर इररेशनल प्रूफ करना हो तो उसे लेट क्या करेंगे, रैशनल। अगर अपरिमेय सिद्ध करना है तो क्या क्या मान लेंगे, परिमेय, ठीक है। अब परिमेय किसको माना गया है, पांच माइनस रूट तीन को किसके बराबर माना गया है, ए बटा बी। क्यों? क्योंकि ए बटा बी एक परिमेय संख्या होती है, सही बात है। बस बात खत्म, यहां से हम काम करना शुरू करेंगे, ठीक है, यहां से हम काम करना शुरू करेंगे। चलो ये सारी बातें लिख दी। अच्छा अब करना क्या है, कौन माइनस में दिखाई दे रहा है, रूट तीन। तो आप इसको क्या करो, पांच, भाई ए प्लस बी इधर, ए अपॉन में बी इधर प्लस का है, इधर आके किसका हो जाएगा, माइनस का। रूट तीन इधर माइनस का है, उधर जाके किसका हो जाएगा, प्लस का। इसके नीचे कुछ नहीं है तो पांच बी को इससे मल्टीप्लाई पांच बी, एक को इससे मल्टीप्लाई ए, नीचे को नीचे से बी बराबर रूट तीन। अब जरा मुझे एक बात बताओ भाई, ए अपॉन बी क्या है? परिमेय संख्या, लेकिन रूट तीन क्या है? एक अपरिमेय संख्या। मतलब ए बटा बी एक रैशनल नंबर है, लेकिन रूट थ्री एक क्या है? इरेशनल नंबर। तो बस जो लाइन अभी मैंने नीचे लिखवाई थी ना, वही सेम लाइन चिपका देनी है, बात खत्म हो गया क्वेश्चन तीन नंबर का। जो मैंने अभी नीचे ये तीन लाइन तीन लाइन लिखवाई थी ना, वो पूरी की पूरी लाइन डिट्टो यहाँ पे चिपका दो। बस जहां पर हमने अभी थोड़ी देर पहले क्या लिखा था, जहां पे हमने ये लिखा हुआ है ना, ये टू रूट थ्री, बस उसकी जगह पे पांच माइनस रूट थ्री कर देना, बाकी सब कुछ सेम है, चिपका दो ऐसे कैसे ही, तीन नंबर फ्री के। देखो कितना सरल बना दिया तुम्हारे लिए मैंने, क्योंकि भाई मुझे साफ, अब कोई लॉजिक पूछे तो साफ बता दो, अरे भाई ए बटा बी ये पूरा का पूरा फॉर्म किसके रूप में है? रैशनल, और रूट थ्री क्या है? इरेशनल। तो क्या कभी दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं। हो गया काम खत्म, क्वेश्चन हो गया पूरा। एक और करते हैं, एक और करते हैं। अरे ऐसे ही आते हैं ये, बिल्कुल सड़े सड़े से क्वेश्चन है ये, नकली से। ऐसे क्वेश्चन तो समझ लो मतलब मार्केट में ना फ्री में मिलते हैं, ठीक है। बस अब दो क्वेश्चन और करवा रहा हूं, फिर आपका इरेशनल नंबर का टॉपिक खत्म। फिर तो कोई सा भी हो, इसके सिवा कोई आज तक रिपीट हुआ ही नहीं है, जो करवा रहा हूं ना बस यही आएंगे, बस इसी की प्रैक्टिस कर लेना दो चार बार। क्या चलो नोट कर लिया होगा, नोट कर लिया होगा। ये लाइन है तो मैं पता ही कौन सी लिखनी है, जो पहले इस इससे पहले वाले क्वेश्चन में लिखवाई थी ना, सेम वही लाइन चिपका देना, ठीक। चलो अब नया क्वेश्चन देखेंगे, अब नया क्वेश्चन देखेंगे। हाँ भाई, अब क्वेश्चन में क्या है देखो, अब क्वेश्चन में है तीन प्लस में दो रूट पांच, ठीक है। सिद्ध कीजिए कि तीन प्लस दो रूट पांच, ठीक है, एक अपरिमेय संख्या है। क्या है बच्चों? तीन प्लस में दो रूट पांच। तो बस बात खत्म। यहां पे करो ऐसे, तीन प्लस में दो रूट पांच, यहां पे भी लिख लो ऐसे, तीन प्लस में दो रूट पांच। हाँ भाई, अब मैंने क्या बताया, प्रूफ क्या करना है? इरेशनल। तो क्या लेट करोगे? रैशनल। सिद्ध करना है अपरिमेय, तो मानोगे क्या? परिमेय, ठीक है, मानोगे क्या? परिमेय। अब आपको पता ही है तीन प्लस में दो रूट पांच को हम क्या मान चुके हैं? परिमेय, रैशनल नंबर। और रैशनल नंबर कौन से फॉर्म में होता है? ए अपॉन में बी। तो आपका टारगेट पता है क्या है? आपका टारगेट है रूट वाले को अकेला करना। आपका टारगेट क्या है? रूट वाले को अकेला करना। कर दो, बात खत्म। भाई थ्री के साथ रूट है नहीं, तो प्लस का तीन वहां जाके क्या हो जाएगा? माइनस ए बटा बी माइनस तीन, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन।
एक को इससे मल्टीप्लाई ए, बी को इससे मल्टीप्लाई तीन बी, नीचे को नीचे से बी। अब मैंने क्या बताया था, रूट वाले को अकेला करना है, दो यहाँ क्या कर रहा है मल्टीप्लाई, वहाँ जाके क्या करेगा, बस बात खत्म। ए माइनस थ्री बी बटा टू बी। जल्दी से बताओ, ए बटा बी का फॉर्म रैशनल नंबर होता है, लेकिन क्या रूट फाइव एक रैशनल नंबर होता है? नहीं होता। मतलब ए बटा बी एक परिमेय संख्या होती है, लेकिन रूट पांच एक परिमेय संख्या नहीं होती है। वही तीन लाइन यहाँ पे फिर से चिपका दो और यही यहाँ पे इसकी जगह पे तीन प्लस में दो रूट पांच लिख देना, हो गया आंसर। करो तीन नंबर फिर से फ्री में करना कुछ है ना आसान। तो इतना सा सिंपल सा क्वेश्चन है। मतलब आपका टारगेट क्या है बच्चों, रूट वाले नंबर को अकेला करना। आपका टारगेट क्या है, रूट वाले नंबर को अकेला करना। तो देखो मैंने क्या किया, ये प्लस का तीन था वहां ले गया, माइनस का दो यहां मल्टीप्लाई कर रहा था वहां डिवाइड, तो ये रैशनल बन गया, ये इररेशनल बन गया, और रैशनल और इररेशनल कभी भी आपस में बराबर नहीं होते। चिपका दो भैया लाइन। अब जो लाइन मैंने इससे पिछले क्वेश्चन में बताई थी वही लाइन दोबारा चिपका देना, बस टू रूट थ्री की जगह पे क्या लिख देना, थ्री प्लस में टू रूट फाइव। एक लास्ट टाइप और बच गया है, इसके बाद आपके इररेशनल नंबर का टॉपिक खत्म। फिर मैं टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग भी आज ही बता देता हूं, ठीक है। फिर इसकी एक क्लास रह जाएगी, एक क्लास बाद आपका ये चैप्टर खत्म, फिर नया चैप्टर शुरू करेंगे, फोर्थ या तो फिफ्थ, जो मन करेगा वो कर लेंगे, दोनों ही चैप्टर अपनी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है। वैसे तो देखो बच्चों, सितंबर तक हर टीचर का यही टारगेट होता है कि वो सितंबर तक में आपके आठ चैप्टर करवा दे। तो अभी जन अभी जुलाई का क्या चल रहा है, अभी चल रहा है जुलाई का भाई, अभी तो जुलाई शुरू हुई है, मतलब दस बारह तारीख हुई है, मतलब अभी है बीस दिन हमारे पास, यानी अभी हमारे पास सत्रह अठारह दिन है। तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे, इन सत्रह अठारह दिनों में हम लोग ये करेंगे कि मैं इसके साथ साथ आपको फोर्थ चैप्टर और करा देता हूँ, ठीक है। मैं इसके साथ साथ आपको फोर्थ चैप्टर और करवा देता हूँ, जिसे हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के क्वेश्चंस मैं और करवा देता हूँ, मतलब चैप्टर करवा देता हूँ ये वाला आपको। तो ये आपका जुलाई जुलाई के अंदर खत्म हो जाएगा, और प्लस पूरी कोशिश रहेगी कि एपी भी शुरू कर दूं, पांचवा चैप्टर भी शुरू कर दूं, क्योंकि पहले ही हमारा कोर्स डेढ़ महीने लेट शुरू हुआ है, ठीक है। आपको पता ही है मई के पंद्रह तारीख के आसपास शुरू हुआ है, ठीक है, दस बारह तारीख से, हाँ दस, दस या दस तारीख से शुरू हुआ है। तो मतलब हमारा लगभग चालीस दिन बेकार हो गए थे। तो उस चालीस दिन को कवर हमें अगर करना है तो लंबी लंबी क्लासें लेके ये करेंगे, स्पीड में नहीं लेंगे, लंबी क्लास लेंगे लेकिन स्पीड में नहीं करेंगे, क्योंकि स्पीड में करने से तुम्हारा नुकसान है, ठीक है। तो इसलिए स्पीड में जो बच्चा बोल रहा है ना स्पीड में करना, स्पीड में करना, तो खुद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरी स्पीड यही रहेगी, ठीक है।
और अगर किसी बच्चे को जल्दी है कि हाँ भाई हमें फटाफट करा दो, स्पीड में करा दो, तो फिर आप, आप जानते ही हो, है ना, जल्दी का काम शैतान का। चलो ये सब हो गया। लास्ट क्वेश्चन इस टॉपिक से, मतलब जितने भी आज मैंने क्वेश्चन करवाए ना इरेशनल नंबर से, उसमें से एक परसेंट भी अब कुछ भी बाहर नहीं आएगा। डिजिट चेंज हो सकती है लेकिन कंडीशन यही रहेगी, ठीक है, डिजिट चेंज हो सकती है, बाकी कंडीशन जैसे अब मैंने यहाँ पे लिखवाया three plus two root five, हो सकता है आ जाए सेवन प्लस में फाइव रूट टू, तब भी तो बात वही है, करना तब भी ऐसा ही है, हाँ करना वैसे ही है, कोई भी नया इसमें वो तीर नहीं मारना हमें, ठीक है। चलो अब मैं क्या लिख रहा हूं यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूं root two plus root five. अब देख लो दो नंबर है, दोनों के ऊपर रूट लगा हुआ है, दो नंबर है और दोनों के ऊपर रूट लगा हुआ है, तो कहोगे कि root two plus root five एक अपरिमेय संख्या है। ये बात हमें क्या करनी है, प्रूव करनी है। तो हम क्या करेंगे, root two plus root five is a rational number, ये हम लेट करेंगे। मैंने बताया ना, अगर इरेशनल प्रूफ करना है तो रैशनल कर दो, ठीक है। अब ये मत कहना कि अगर रैशनल दिया हो तो वो कभी देंगे ही नहीं तुम्हें, तुम्हारे COURSE का ही नहीं है, ठीक है। तो बस हमने क्या कर लिया भाई, root two plus root five को हमने क्या मान लिया, परिमेय संख्या मान लिया, रैशनल नंबर मान लिया, root two plus root five. लेकिन अब ये थोड़ा सा अलग है, तो इसलिए इसको ध्यान से समझना बच्चों। ये दोनों, अब देखो इस जगह पे दोनों पे रूट आ गया, अब तक तो सिंगल रूट था तो हम उसे सेपरेट कर देते थे, सही बात है, लेकिन यहाँ पे तो दोनों पे रूट है। तो ऐसे केस में जब दोनों पे रूट, या तो अकेला रूट हो जैसे कि रूट टू वाला करवाया था, या तो अकेला रूट हो तब स्क्वायरिंग बोथ साइड करो, या तो दो रूट एक साथ आ जाए, यहाँ पे प्लस और माइनस कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं है प्लस हो, माइनस भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, ऐसे केस में हम करते हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड। ऐसे केस में हम क्या करते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड। लेकिन ऐसे नहीं करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड करने से पहले हम एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे ध्यान से देखना, ठीक है बच्चों। ये रूट दो है, इसको उठा के लेके जाओ उधर, या रूट पांच को, दोनों में से किसी एक रूट को उठा के लेके जाओ उधर, ठीक। रूट दो ए बटा बी प्लस का रूट पांच वहां जाके क्या हो जाएगा, माइनस का। अब करो squaring both side, squaring both sides, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो रूट दो का स्क्वायर बराबर ए बटा बी माइनस रूट पांच का स्क्वायर होल स्क्वायर, सही बात है भाई। इसके रूट से कटेगा दो, इसमें लगेगा ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, यही होता है ना फॉर्मूला भाई, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला यही होता है, A square plus B square minus two A B. चलो टू ए स्क्वायर बटा बी स्क्वायर, रूट पांच का पांच, दो दो रूट पाँच ए बटा बी, दो रूट पाँच ए बटा बी। अच्छा अब क्या करेंगे भाई, अब रूट वाला नंबर कौन सा दिखाई दे रहा है आपको? सिर्फ ये रूट वाला नंबर कौन सा दिखाई दे रहा है? सिर्फ ये। तो इस वाले को अकेला कर दो, तो कैसे करेंगे? माइनस की चीज है, उठा के इधर ले आओ। तो दो रूट पांच ए बटा बी बराबर, और जो बिना रूट वाले हैं उन सबको एक तरफ, तो ये कौन है? A square upon B square plus पांच। और बच्चों ये वाला जो दो था ये प्लस का था, इस तरफ आ जाएगा तो किसका बन जाएगा? माइनस का। तो क्या बन गया? टू रूट फाइव ए बटा B, A square upon B square plus पांच में से दो गया तीन। सॉल्व कर दो, दो रूट पांच ए बटा बी, इसको इससे सॉल्व करेंगे क्या बनेगा? ए स्क्वायर, इसको इससे करेंगे थ्री बी स्क्वायर, नीचे को नीचे करेंगे बी स्क्वायर। एक बी से एक बी कट गया, बचा क्या? दो रूट पांच ए बराबर A square plus three B का स्क्वायर। अब ये मत करना ए से ए काट दो, कहीं बीच में प्लस लगा हुआ है, काट मत देना ऐसे। अब ये ए यहां पे मल्टीप्लाई कर रहा है, नीचे जाके क्या करेगा? डिवाइड। मैंने क्या बताया था? अकेला कर दो। मैंने क्या बताया था? अकेला कर दो। अब ये दो भी यहां पे क्या कर रहा है? मल्टीप्लाई, वहां जाके क्या करेगा? डिवाइड। तो मैंने आपको क्या सिखाया था बच्चों, जल्दी बता दो। मैंने बताया था ना, रूट वाले नंबर को अकेला कर दो। तो देखो ए बट ये जो ए बी का फॉर्म है, ये कौन सा फॉर्म है? रैशनल। और रूट फाइव कैसा है? इरेशनल। वही तीन लाइन दोबारा चिपकानी है, बात खत्म। वही तीन लाइन दोबारा चिपकानी है, बात खत्म। लेकिन हाँ, इस टाइप का अगर क्वेश्चन आ गया तो बच्चों ऐसे सॉल्व करके दिखाना पड़ेगा आपको। घर से जो मैं क्वेश्चन दे रहा हूं यही सेम क्वेश्चन दे रहा हूं, लेकिन बस उसमें root three minus root five दे रहा हूं मैं आपको, माइनस वाला दे रहा हूं, ठीक है। तो आपको क्या करना है भाई, रूट फाइव को उठा के उधर ले जाना, यानी माइनस वाली पार्टी को उठा के उधर ले जाना, इस तरीके से। या नहीं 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 सॉरी, गलत बता दिया मैंने, ये गलत बता दिया, ये root five minus root three ये करना, ठीक है। Root five minus root five minus root root five minus root three, ठीक है, root five minus root three, ये मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूं, ठीक है। सेम यही क्वेश्चन है यार, सेम यही क्वेश्चन है, ठीक है, बस क्या फर्क आ गया है, माइनस करना, सेम यही चीज है, ठीक है। तो बच्चों ये कर लो फटाफट, ठीक है। फिर आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास में टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग और साथ में क्या करेंगे, और साथ में वर्ड प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है। तो बच्चों आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूं, ठीक है, इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना। नेक्स्ट क्लास में टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, शांत अशांत ये करेंगे, और प्लस साथ में वर्ड प्रॉब्लम भी शुरू करा दूंगा, ठीक है। लगभग मैं वर्ड प्रॉब्लम की दो क्लासें तो लूंगा ही, यानी अभी ये मान के चलो फ्राइडे को मैं आपका ये चैप्टर खत्म करूंगा, या फ्राइडे से पहले भी कर सकता हूँ, ठीक है। हो सकता है अगली क्लास और लंबी ले लूं तो वर्ड प्रॉब्लम सारे ही खत्म हो जाए, ठीक है। चलो तो आज की क्लास यहीं खत्म कर रहे हैं, बाय।